Hello friends, आपका स्वागत है आपके ही चैनल पर, जिसमें आज मैं बताने वाला हूँ क्या psoriasis एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलती है टच करने पर, क्या उनके संपर्क में आने पर ये बीमारी फैलती है कि नहीं, इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। Psoriasis एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है जो स्ट्रेस के कारण, एंटीबायोटिक लेने, लगातार बहुत दिनों तक एंटीबायोटिक लेने के बाद के कारण, या अंदर बॉडी के अंदर जेनेटिक चेंज के कारण, या आपके पीढ़ी दूसरी मतलब जो आपके पूर्वज है वहाँ से वैसे जीन आपको मिलते हैं, उस कारण से बहुत कॉमनली होता है। इसमें क्या होती है, स्किन जो है बार बार बनती है और टूटती है। जहाँ पर भी स्किन के पैचेस बनते हैं वहाँ की जो स्किन है खाल के रूप में निकल जाती है और फिर बन जाती है चौबीस घंटे बाद, वहाँ लाल लाल चकत्ते बन जाते हैं, बहुत अधिक खुजली भी होती है कई बार। तो जो psoriasis जो है इसका जो मुख्य का जो कारण है वो ऑटो इम्यून डिजीज़ है, या बॉडी के अंदर जो आपका है इम्यून रिएक्शन के कारण ये होती है, ठीक। और ये जो बीमारी है एक दूसरे के संपर्क में आने पर, यदि आप किसी psoriasis वाले पेशेंट के संपर्क में आते हैं तो वो बीमारी आपको कभी नहीं फैलेगी। और आप बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिए कि ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने वाली बीमारी नहीं है। लगातार उसके संपर्क में रहने से भी आपको ये बीमारी नहीं होगी, क्योंकि ये जो बीमारी है अंदर जो आपके इम्यून रिएक्शन से हो रही है, ना कि जो स्किन में जो घाव बने हैं या जो चकत्ते बने हुए हैं उसके टच होने से आपको फैलेगी। ये बिल्कुल नहीं फैलती है, ये फैलने वाली बीमारी नहीं है। या जिसको भी पता नहीं है वो ये वीडियो ये देख लेगा तो उसे क्लियर हो जाएगा कि भाई जो psoriasis है वो बिल्कुल भी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने वाली नहीं है, संपर्क करने से बिल्कुल वो फैलती नहीं है, ठीक है। इसके अलावा आपको इस प्रकार के वीडियोस चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें।